हेलो फ्रेंड्स, Poonam's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक कप चावल और एक कप चने की दाल से बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी और जालीदार dhokla. आप देख सकते हैं ये dhokla बिल्कुल मार्केट जैसा बनके तैयार हुआ है और ये dhokla बहुत ही हल्का और जालीदार बना है और इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। तो बिल्कुल मार्केट जैसा सॉफ्ट और स्पॉन्जी dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ सबसे पहले लिया है एक बोल और इसमें लिया है एक कटोरी चने की दाल और इसके बाद लेंगे उसी कटोरी से एक कटोरी चावल। चावल आप कोई भी ले सकते हैं। यहाँ हमने दाल चावल के लिए एक ही कटोरी का इस्तेमाल किया है, यानी दाल और चावल हमें बराबर लेना है। अब हम इन दोनों को दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लेंगे ताकि इसमें जितनी भी धूल वगैरह हो वो निकल जाए। अब यहाँ मैंने दाल चावल को दो से तीन बार वॉश कर लिया है और अब हम इसमें बहुत सारा पानी डाल देंगे और दाल चावल को छः से सात घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट भीगने रख देंगे। अब ढक्कन लगाकर हम इसे ओवरनाइट भीगने रख देंगे। अब सुबह हम dhokla बनाएंगे। तो रात भर में दाल चावल बहुत ही अच्छे से भीग गए हैं और दाल बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसका एक्स्ट्रा पानी फेंक देंगे और इसे पीस लेंगे। अब हम दाल चावल को एक मिक्सर के जार में डालेंगे, लेकिन हम इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे और दाल चावल ज़्यादा है इसलिए हम इसे दो बार में ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ मैंने मिक्सर जार में आधे दाल चावल डाल दिए हैं। इसके बाद दो हरी मिर्च को इस तरह से तोड़कर ऐड कर देंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके बाद आधा इंच अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे। दो टेबलस्पून चीनी ऐड करेंगे। दो टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे। यहाँ तेल हमें रूम टेम्परेचर का ही लेना है। इसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और अब एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे। अब लास्ट में एक कटोरी दही डालेंगे। जिस कटोरी से हमने दाल और चावल नापा था उसी कटोरी का एक कटोरी भरकर हम दही डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हमें बारीक पीस लेना है। यहाँ हमें पानी नहीं डालना है क्योंकि दही में पानी है। यहाँ सभी चीज़ों को मैंने पीस लिया है। यहाँ हमें दाल चावल को जितना बारीक हो सके उतना बारीक पीसना है क्योंकि इसी से हमारे ढोकले सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेंगे। अब इस बैटर को हम एक बाउल में डाल देंगे। इसी तरह से हम सेकंड बैच के दाल चावल को भी पीसकर इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पीसने के लिए मैंने दो से तीन टेबलस्पून पानी ऐड किया है। अब इसे भी हम ऐड कर देते हैं।
अब बैटर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ मुझे हल्दी थोड़ी कम लग रही है तो मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी और ऐड कर रही हूँ। अब हल्दी को भी बैटर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। dhokla बनाने के लिए इसी तरीके का बैटर हमें चाहिए। इसे मैंने पूरी एक मिनट तक मिक्स कर लिया है। तो ढोकले का बैटर बनके तैयार है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। अब dhokla बनाने के लिए मैं इस तरीके का कुकर का डब्बा यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो किसी थाली में भी dhokla बना सकते हैं। इसमें मैंने एक टीस्पून तेल डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। अब ढोकले को स्टीम करने के लिए एक कढ़ाई में मैंने एक से डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया है और इसमें एक स्टैंड रख दिया है। अब हम पानी को उबलने देंगे। अब बैटर की तरफ चलते हैं। अब बैटर में हम एक packet Eno fruit salt add करेंगे। यहाँ मैं लेमन फ्लेवर का डाल रही हूँ। अब बैटर में हमें इनो को अच्छी तरह से मिला लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम इनो को बैटर में मिक्स कर रहे हैं, बैटर हल्का और फ्लफ़ी बनते जा रहा है। यहाँ जब आपको dhokla बनाना है तभी आप बैटर में इनो को ऐड करें। इनो डालने के बाद हमें बैटर को रखना नहीं है, इसे हमें तुरंत स्टीम देना है। तो यहाँ 15-20 सेकंड तक मैंने इनो को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ग्रीस किए हुए बर्तन में डाल देंगे। अब यहाँ कढ़ाई का पानी भी उबल गया है तो हम स्टैंड के ऊपर ढोकले का बर्तन रख देंगे। इसके बाद ढक्कन को लगा देंगे। अब हम 15 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में इसे पकने देंगे। तो यहाँ जब तक dhokla स्टीम हो रहा है तब तक हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ तड़का बनाने के लिए मैंने एक पैन को मीडियम फ्लेम में गर्म होने रख दिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून तेल। यहाँ तेल गरम हो गया है तो हम इसमें एक टीस्पून सरसों ऐड कर देंगे और सरसों को अच्छी तरह से चटकने देंगे। सरसों चटक गई है। अब हम इसमें दो स्प्लिट की हुई हरी मिर्च को ऐड कर देंगे और इसके साथ आठ से दस कड़ी पत्ते भी ऐड करेंगे। और अब इन दोनों को हम पाँच से दस सेकंड के लिए भून लेंगे। अब यहाँ पाँच से दस सेकंड तक मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और अब हम इसमें दो टीस्पून चीनी ऐड करेंगे और अब हम इस पानी को एक मिनट तक उबलने देंगे ताकि सभी फ्लेवर पानी में आ जाए। तो यहाँ मैंने पानी को एक मिनट तक उबाल लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो ये हमारा तड़का बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ ढोकले को पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं। ढक्कन हटा के इसे चेक करेंगे। अब एक चाकू इसके बीच में डाल के देखते हैं। तो ये देखिए चाकू बिल्कुल क्लीन निकला है। इसका मतलब dhokla पूरी तरह से पक गया है और इसकी ऊपरी सतह भी बिल्कुल सूखी लग रही है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस बर्तन को कढ़ाई में से निकाल लेंगे।
अब हम इसे एक घंटे के लिए किचन प्लेटफॉर्म पर ठंडा होने रख देंगे। उसके बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। अब यहाँ एक घंटे बाद dhokla ठंडा हो गया है तो अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। सबसे पहले हम किनारों से इसे चाकू से ढीला कर देंगे। अब इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसे पलट देंगे। अब इसे हल्का सा थपथपाएंगे। अब कुकर के डब्बे को ऊपर उठाएंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा dhokla बनके तैयार हुआ है। आप इसकी जाली को देख सकते हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। याद रहे कि इसे कम से कम आधा घंटे के लिए हमें ठंडा होने के बाद ही इसे काटना है। अब हम इसे चाकू से काट लेंगे। आपको जैसे साइज़ पसंद है, छोटे बड़े, उस हिसाब से आप इसे काट लें। मैं इसे मीडियम साइज़ में काट रही हूँ। अब हम इसे दूसरी तरफ से भी काट लेंगे। काटने से ही पता चल रहा है कि ये dhokla कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो यहाँ मैंने dhokla काट लिया है। अब हम इसके ऊपर तड़का डाल देंगे। काटने के बाद ही हमें तड़का डालना है, तभी ये ढोकले के अंदर तक जाएगा और जब हम इसे खाएंगे तो ये गले में सूखा सूखा सा नहीं लगेगा। इस तरह तड़के वाला पानी ढोकले में डालने से सभी फ्लेवर ढोकले के अंदर तक चले जाते हैं। इसके बाद हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जूसी dhokla. अब मैं आपको एक पीस उठाकर दिखाती हूँ कि ये dhokla कितना जालीदार, सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो ये देखिए, बिल्कुल मार्केट की तरह सॉफ्ट, हल्का और जालीदार dhokla तैयार हुआ है। दी गई मात्रा में आप चार से पाँच लोगों का dhokla बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से बनाकर देखें, ये ढोकले की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर देना। और अभी तक आपने मेरे चैनल Poonam's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।